देश मेरा जल रहा है आग लगी है सीने में हुक्मरा सव्यफ्त है खून गईब का पीने में तो राम मंदिर या बाबरी का पक्ष नहीं मैं लाई हूँ घायल भारत चीख रहा है चीख सुनाने आई हूँ मैं आरक्षी खुश्बू चोहान केंद्रे रिजर पुलिस बल आज सदन की राय से असहमत होते हुए वक्तावी पक्ष में अपने विचार प्रस्तूत करूँगी महोदय दर्द हद से तब गुजरनी लगता है जब मेरी आखों के सामने ताज, पुलवामा, 36 गण में शहीद हुए जवानों के शत विशत अजले शरीर के टुकडे, रेत के टीलों से उपर जाती लाशों के ढेर और कश्मीर की खून से सनी लाल रंकी सडकों के द्रश्य स सामने आते हैं, उस पर मेरे प्रतिपक्षी महोदय का कहना ये कि मानवा दिकारों के अनुपानला करते हुए देश से उगरबाद और आतंग बाद को समात्त किया जा सकता है, महोदय आप तो हमारा तिरंगा जंडा भी हमसे ये पूछने लगा है कि क्या बात है भारत, आज तो भरती में एक इंच भी कम नहीं लेते, मैं आधा शरीर कैसे ले लूँ, महोदय, आज इन मानवा दिकारों के कारण, इन आतंक्यों के बंगलों की आकाओं की नाक्वनी हस्ती है, और शहीद हुए हमारे जवानों के आंगन की तुलसी रोती है, जब एक शहीद हुए आदमी मराहसाहब मेरे घर की तो रोटियां ही चली गई, महोदय, किसी भी युद्य को जीतने के लिए पहल करना सबसे ज़्यादा आवश्यक है, क्योंकि इतिहास गवा है कि पहल करके बड़े-बड़े युद्धों के परिणाम बदल दिये गए हैं, परन्तु आज मानव कि चाहिए एक उगरवादी की राइफल से निकलने वाली गोली को ये तैकरना पड़े या ना पड़े कि वो किसे लगेगी, लेकिन हमारी राइफल से निकलने वाली हर गोली को ये निर्णे लेना पड़ता है, कि चाहिए वो किसी निर्दोष को लगे या ना लगे, परन् प्रवाजों दो यह मुम्किन नहीं जो हात बांदे सेना के ऐसे मानवाधिकार का पालन संभब नहीं महोदै आज सत्यनिष्ठा के मार्ग पर चलते हुए भी हमारे देश का जवान इन आतंगवादियों इन पत्थरवाजों से डरता है क्योंकि वो जानता है कि उसके राइफल से निकलने वाली गोली अगर टारगेट को हिट नहीं भी करेगी तो अभी 400 मिटर तक जाएगी और यदि इस बीच वो किसी निर्दोश को लग गई तो महोदै हमें अपनी नौकरी से हाथ तक दोना पड़ सकता है और महोदै अपनी नौकरी को बचाने की खातिर एक जवान आज ये सोचता है कि चाहे साप मरे या ना मरे परंतु लाठी नहीं तूटनी चाहिए क्योंकि आज हमारे देश के हाला कुछ ऐसे हो गए है कि चिरागों को हवाओं में उच्छाला जा रहा है हवाओं पर भी रोब डाला जा रहा है अरे हमी तो बुनियाद है अंतरिक सुरक्षा की और आज हमें ही नौकरी से निकाला जा रहा है महोदै जब पुलवाम हमी 44 जवान सहीद हुए 36 गर में 76 जवान सहीद हुए तो कोई भी मानवादिकार की दुहाई देने वाला हमारे पक्स में आकर खड़ा नहीं हुआ परन्तु जब जेनियू विस्पित ध्याले में एक देश द्रोही के द्वारा भारत तेरे टुकड़े होंगे अफजल हम सर्मिंदा हैं जैसे देश द्रोही नारे लगते हैं तो सारे मानवादिकार के ज्याता आकर उसके पक्स में खड़े हो जाते हैं तभी तो क्या कहा था उस देश द्रोही ने कि तुम एक अफजल को मारोगे हर घर से अफजल निकलेगा उठो देश के वीर जवानों तुम सिंग बनकर दहार दो और एक तिरंगा जंडा उसका नहिया के सीने में गार दो महोदै अंत में अपनी वानी को विराम की और ले जाते हुए मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगी कि मुझे अफसोस है अपने देश की नहीं प्रकर्या पर जहां आज भी रात के बारा बजे अजमल कसाब जैसे आतंकी के लिए सरवोज नियाले के दरवाजी खोल दिये जाते हैं ऐसे देश से मानवादिकारों के अनपाला करते हुए आतंकबाद और उग्रवाज से कभी नहीं निप्टा जा सकता मानवादिकार के नाम की दुहाईयं देने वालों सीमा पर लड़ा नहीं जाता चर्कों से शोलों के आगे रामायर पढ़ी नहीं जाती सीमा पर गोलों के आगे धर्ती के घोर गुहाँ से को एक सूरज ही हर सकता है क्योंकि एटम बम से रक्षा के बल एटम बम ही कर सकता है जैहिन चैभर